नमस्कार दोस्तों, जैसा कि मैंने बताया था कि जो स्विचिंग डिवाइस होते हैं एसी और डीसी, हमने अपने एक वीडियो में इसका डिस्कस किया था कि जैसे ये जो मॉसफेट है और ट्रांजिस्टर है तो और ये जो हमारा SCR है, ट्रैक है, ये सब का जो अलग अलग हमने वहाँ पे डिफिनेशन दिया था कि ये एसी और डीसी स्विचिंग डिवाइस। तो यहाँ पर हम दोनों का देखेंगे। जैसे ये मॉसफेट है तो यहाँ पे इसका जो काम है ये पावर सप्लाई का जो स्विचिंग के लिए, जो कि ये डीसी से ऑपरेट है। यहाँ पर देखेंगे ये SCR है तो इसको हम समझते हैं। या इधर का जो है हमने आपको बताया था, तो ये हमारा ये एक प्रकार से ये power supply S M P S as a same आप इसको मान सकते हैं यहाँ तक। अब यहाँ से इसका जो चार्जिंग का जो फंक्शन है उसका शुरू होता है। जो हमारा ये ई रिक्शा चार्जर हुआ या E-Bike Charger, उसके लिए जो चार्जिंग सिस्टम है हम यहाँ से इसको बताते हैं। क्योंकि other power supply S M P S में आप देखे होंगे ये जो सप्लाई है दो सप्लाई या तीन सप्लाई से जो भी डिज़ाइन किया जाता है वो बनता है। अब यहाँ पर देखेंगे ये SCR काम कैसे करता है। देखिए ये पहले मैंने जो अपने अगले वीडियो में बनाया था तो इसका जो फेस था, जहाँ पे नंबर होता है, मार्क होता है, लिखा होता है, वो अपने सामने ऐसे था। लेकिन हम जब यहाँ पे गेट और एनोड कैथोड ये क्लियर किए तो हमने जो है इसके फेस को बैक कर दिया है, यानी पीछे साइड। तो ये बैक का ये फेस है इसका ये। अब इसमें क्या है कि आप इस कंडीशन में रखेंगे तो देखेंगे आपका ये जो कैथोड ये हमारा राइट साइड होगा, लेकिन अगर फेस को ऐसे पलट लेंगे तो ये कैथोड इस साइड में चला आएगा और गेट इस साइड में हो जाएगा। ये उल्टा सीधा के लिए मैं इसको क्लियर कर रहा हूँ, क्योंकि ये देखिए काम कैसे करता है इसको हम समझते हैं। जैसे आपको मालूम है एनोड और कैथोड, तो यहाँ पे जो है अब देखें यहाँ पे ये गेट हो गया, तो जैसे आपने SCR का सिंबल देखा होगा इंटरनल, जैसे ऐसे बना होता है। अब देखिए कि डायबोर्ड की तरीके से ये जो हमारा एनोड है, एनोड यहाँ नेगेटिव यानी बैटरी के इस नेगेटिव पॉइंट से जुड़ेगा। ये बैटरी हमारा जो, अगर हम यहाँ से इसकी स्टार्टिंग लेते हैं, जैसे अगर प्लस इसको यहाँ से बना दिए तो अगर आपको ये सीरीज बनाना होगा तो ऐसे और फिर ऐसे फिर ऐसे। अब ये जो लास्ट में बचा तो ये निगेटिव इससे कनेक्ट हो जाएगा, ये पॉजिटिव इससे कनेक्ट हो जाएगा बैटरी। और ये 12 वोल्ट की यानी 12 वोल्ट की चार बैटरी है, ये टोटल 48 वोल्ट हो गए। लेकिन यहाँ पे हमारा जो है 59 वोल्ट का यहाँ इसका सिस्टम है डिज़ाइन। अब ये हम अगले वीडियो में समझेंगे, जब यहाँ पे इसको हटा के और बैटरी के बारे में समझते हैं कि ऐसा क्यों किया जाता है कि हमारा जो 12 वोल्ट का है, 12 वोल्ट का बैटरी है, उसको चार्ज करने के लिए हमारा 14.4 वोल्ट और वो कैसे काम करता है उसका डिटेल हम समझते हैं इसके नेक्स्ट टॉपिक पे। तो हम इसमें देखिए कई चीज़ें क्लियर होता है, इसलिए हम इस टॉपिक को स्टार्ट किए हैं। एक तो पावर सप्लाई आपके क्लियर होंगे, जैसे हमने इकट्ठा इसको बनाया है। अब इसका जो ऑपरेशन हम करेंगे एक अलग छोटा छोटा, जैसे यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे ऑपरेशन करके एक एक चीज़ों का जो है, एक एक सर्किट का जो एरिया है उसका जब हम क्लियर करेंगे तो आपको और भी क्लियर हो जाएगा। यहाँ हम समझते हैं कि ये काम कैसे करता है। जैसा कि मालूम है आपको कि एसी पे काम करता है, कि जैसे एसी यहाँ पे इनपुट होता है और आउटपुट होता है और कंट्रोल इसका गेट से होता है, ठीक है। तो गेट के लिए जैसे डीसी आप देते हैं उसी से फीडबैक लेकर या रेजिस्टेंस से। यहाँ पर देखें एक डी बी थ्री लगा हुआ है ये, और यहाँ पे रेजिस्टेंस 224 लगा हुआ है गेट पे। अब इसका वर्किंग प्रोसेस समझते हैं। जैसे यहाँ से ये सप्लाई बनी पॉजिटिव प्लस की सप्लाई, और निगेटिव यहाँ से बना जो कि बीच में रेजिस्टेंस लगा हुआ है, और एक जो है एक इसकी जो है ऑक्सिलरी सप्लाई बनी यहाँ पे, ठीक। अब मेन सप्लाई जो बैटरी के लिए है ये है, ये है हमारा हाफ वेव, ठीक है। अभी इसमें जो है ये हाफ वेव इसलिए बता रहे हैं कि अभी आपको और आसान होगा समझने के लिए। यहाँ पे जो इनपुट हो रहा है, आप कहेंगे कि यहाँ पे एसी होना चाहिए, तो हाँ एसी है, इसलिए बता रहे हैं एसी है कि यहाँ पर देखें एक डायोड लगा हुआ है। इस डायोड इस डायोड से जो हमारा पल्स आउट हो रहा है वो पॉजिटिव पल्स हो रहा है, और यहाँ बीच में जो आउट हो रहा है ये एसी ही है, क्योंकि यहाँ पे कोई भी डायोड नहीं यूज किए गए हैं। तो यहाँ पे जो भी पल्स आ रहे हैं वो एसी ही पल्स आ रहे हैं, जो इस SCR के कैथोड से इन हो रहे हैं और एनोड से आउट होके इस यहाँ पे जो है निगेटिव वाले पॉइंट पे जा रहे हैं। लेकिन इसकी कंट्रोलिंग कहाँ से हो रही है, इसके गेट से हो रही है, ठीक है। इसके गेट को ऑन ऑफ करने के लिए यहाँ पर देखें, जैसे इनपुट से यहाँ पर एक रेजिस्टेंस लगा हुआ है 224, 224 का मतलब हुआ 220 के, और यहाँ पर भी 224 लगा है, यहाँ पे भी 224 का मतलब हुआ 220 के रेजिस्टेंस। और ये यहाँ पे ट्रांजिस्टर यूज किया गया है टू एन चौवन जीरो एक, जो कि एक पी एन पी ट्रांजिस्टर है। और पी एन पी ट्रांजिस्टर हमेशा उसके बेस पे जो ऑन होने के लिए वोल्टेज चाहिए वो नेगेटिव होता है, जो कि नेगेटिव वोल्टेज यहाँ से दिया गया है 224, यहाँ भी 220 के का रेजिस्टेंस लगा के। अब इसकी जो बेस बायसिंग फिट की मतलब फिक्स की गई है, जैसे किसी ट्रांजिस्टर के बेस बायसिंग होती है जहाँ पे नेगेटिव और पॉजिटिव को बैलेंस किया जाता है, ऐसे यहाँ पे देखिए पॉजिटिव का सप्लाई यहाँ से ये हमारा उनतालीस जीरो दो, उनतालीस जीरो दो का मतलब हुआ हमारा उनतालीस के, यानी थर्टी नाइन के का रेजिस्टेंस यहाँ पे लगा हुआ है बेस पे, ठीक है। अब ये एमीटर डायरेक्ट यहाँ पॉजिटिव से जुड़ा हुआ है और यहाँ से कलेक्टर जो है इसका ट्रांजिस्टर का एक रेजिस्टेंस के थ्रू यहाँ पर गया है और इसके बाद यहाँ सीरीज में ही, यानी इस रेजिस्टेंस के सीरीज में ही डी बी थ्री लगा हुआ है जो कि गेट से कनेक्ट है। और ये इसी रेजिस्टेंस का यहाँ पर देखें, ये जो हमारा फीडबैक है ये 220 के रेजिस्टेंस लगा हुआ है, ठीक है। यहाँ पे ये इनपुट से गेट पे दिया गया है ये ये रेजिस्टेंस। अब इसका वर्किंग मतलब कैसे काम करता है कि बैटरी फुल हो जाए तो यहाँ पे जो वोल्टेज का डिफरेंस होता है यहाँ से मिलने वाला, तो जैसा कि आपको मालूम है कि ये जो हमारा लगा है टी एल फोर थ्री वन, इसमें रेफरेंस एक पिन होता है, एक होता है कैथोड, एक होता है रेफरेंस, एक होता है एनोड। एनोड ग्राउंड है और कैथोड इसके पिन नंबर दो से कनेक्ट है, यानी ऑप्टोकपलर के। और जो हमको वोल्टेज की कंट्रोलिंग जैसे यहाँ पे इस गेट के द्वारा किया जाता है, तो ऐसे यहाँ पर देखिए ये इसकी जो भी कंट्रोलिंग होती है ये रेफरेंस के द्वारा होता है। जैसे प्रीसेट आपका अगर किसी किसी एस एम पी एस में लगा होता है तो प्रीसेट हमारा यहाँ से जो ये डिवाइडर सर्किट बना हुआ है रेजिस्टेंस का, एक ये निगेटिव और एक यहाँ से पॉजिटिव, ठीक है। इसी के बीच में वोल्टेज के डिफरेंसेस से जो है यहाँ पे इसके इफ़ेक्ट होते हैं कम या अधिक का, वो हम अलग समझेंगे कि जो हम आपको बताएंगे इसमें जब इसका ऑपरेशन करेंगे। तो देखिए ये इसी डिफरेंस के बीच में एक रेजिस्टेंस ज्वाइंट हो रहा है जो कि थर्ड उनतालीस के है, यानी उनतालीस जीरो दो का मतलब वो उनतालीस के। अब ये जो रेजिस्टेंस है, इस रेजिस्टेंस का कनेक्टिंग देखें कहाँ से है, इसका कनेक्टिंग यहाँ से देखेंगे, यहाँ से इस डायोड से होके आ रहा है। अब ये आईसी जहाँ पे हमने इसका जो डायग्राम बनाया है ये यहाँ पे अभी इरेज किया हुआ है, इसका नंबर नहीं मालूम है। अगर आप लोगों को नंबर मालूम है तो कमेंट करके आप बता सकते हैं कि ये कौन सा नंबर हो सकता है। इससे तो आपका क्लियर हो गया होगा कि यहाँ पे जो ये फिक्स किया गया है जीनर तीस वोल्ट का, तो ये हो सकता है रेगुलेटर हो या क्या हो, हम इसको क्लियर करके आगे बताएंगे जब यहाँ पे थोड़ा स्पेस कर लें बताने के लिए, क्योंकि बैटरी इतना दूर स्पेस लेगा और इसको जो है यहाँ पे करते हैं तब इसके बारे में हम समझते हैं। इसके पहले वाले सर्किट में कुछ एरर भी थे जिसमें ये ये ट्रांजिस्टर का जो एमीटर कलेक्टर उल्टा था उसमें, क्योंकि हमको उस समय जो है बना लिए थे, बनाते समय थोड़ा सा कभी-कभी ये दिमाग उसी में खो जाता है तो ये बाद में क्लियर करना पड़ता है। तो हमने इधर का जो है एरिया क्लियर कर लिया था क्योंकि काफ़ी डिफरेंस किए हैं, आप देखे होंगे दो तीन जितने दो तीन वीडियो हैं उसमें आप पहले में देखे होंगे इसको जो है ये हमारा पिन नंबर सिक्स यहाँ से होते हुए यहाँ से गया था और इसमें जो है ये रेजिस्टेंस यहाँ सीधे लगा हुआ था। तो इसमें काफ़ी जो है परिवर्तन आया है कि इसको इजी करने का, कि बहुत छोटे से छोटे जो आपको जो घूम के सारे सर्किट की डिज़ाइन होती है उसमें क्या होता है कि आपका काफ़ी कन्फ्यूज़न हो जाता है कि जैसे कुछ दूर चलेंगे तो दिमाग क्या होता है कि इसका कुछ ही सेकंड जो है कंसंट्रेशन होता है, उसके बाद ये हमेशा मूवमेंट करता रहता है, मूवमेंट करता रहता है। तो इसका जो ध्यान का है वो कभी-कभी आप देखते होंगे कि मेन बात जो है आपके कान से निकल जाती है, और क्योंकि कई बार हम लोगों को देखें कमेंट में पूछते हुए किसी चीज़ वीडियो के बारे में, बल्कि उसी वीडियो में वो मोमेंट रहता है। और इसमें काफ़ी अगर स्पीड बढ़ा दें तो देखिए बहुत सारी चीज़ें बताए होते हैं, लेकिन वो चीज़ें खिसक जाता है, क्योंकि सभी का जो ब्रेन होता है, माइंड होता है, उसका जो कंसंट्रेशन टाइम होता है उसका एक किसी किसी का थोड़ा सा अधिक होता है, किसी किसी का कम होता है, वो माइंड के डिज़ाइन के ऊपर होता है। तो उस हिसाब से जो है उनकी कैचिंग पावर होती है। तो इसमें क्या होता है कि देखिए जो ये हमने डिज़ाइन किया है इसको बस इसी बेस पे बनाया है कि जो माइंड के रीडिंग है उसे बहुत जल्दी बहुत फास्ट तरीके से वो माइंड उसका जो है, जैसे अगर मान लीजिए इस सर्किट को समझना है तो यहाँ पे अगर हम इसको घुमाते हुए या ऐसे ऐसे ले जाते हैं कि जैसा कि आप देखें यहाँ पे हमने जो इसका पहले आउटलाइन लिया है एक रफ़ तरीके से, उसके बाद फिर हमने फेयर किया किया है और फेयर करके भी जो है आप सर्किट को मिलाएंगे तो देखेंगे कि पहले के डिज़ाइन में अब के डिज़ाइन में कितना डिफरेंस है। और अभी इसमें बहुत सारे डिफरेंस किए जा सकते हैं कि जो कि माइंड को ये बहुत जल्दी ही उसको समझ ले। माइंड का क्या है कि जितना आप आसान करेंगे उसको जो है वो बहुत जल्दी रीड कर लेता है। तो यानी सिस्टम को जब रीड करेगा, किसी चीज़ को समझेंगे तो भी आगे के जो है उसको समझने में काफ़ी आसान होता है, ठीक है। क्योंकि जब एक जगह जब हम फंस जाते हैं, नहीं समझ पाते, तो आगे समझने की कोशिश भी नहीं करते, क्योंकि डिस्टर्ब यहीं पे हो गए। और जब ये क्लियर हो गया तो फट से दूसरे पे हमारा माइंड भाग जाता है, तो वो सारी सर्किट को कंप्लीट कर लेता है। मैं इसी थॉट्स पे इस सारे सर्किट को डिज़ाइन करता हूँ। और अब इधर आप जो भी देखेंगे नए नए जो हमारे टेक्नोलॉजी हैं उन्हीं को हम समझते चलेंगे, क्योंकि बहुत सारे सिस्टम आएंगे। इधर आपको जो देखने को मिलेगा वो सब latest AI system, AI base पे होगा। और सारे सिस्टम को अगर फीचर को आपको समझने की एक टेक्नोलॉजी समझने की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि बहुत सारे फीचर हैं, नाम दे दिया जाता है लेकिन फीचर के बारे में समझना भी बहुत ज़रूरी होता है। जैसे बैटरी चार्जर में इसको अगर स्मार्ट बनाया जाए तो इसमें बहुत सारे मॉडिफिकेशन किए जा सकते हैं। अब इसका जो ऑपरेशन देखेंगे आप कैसे कैसे इसके काम करते हैं, डीएसओ पे, मल्टीमीटर से, सारे सिस्टम से, चार्जिंग सिस्टम से। तो इसको इसीलिए हम थोड़ा सा ये लॉन्ग चल रहा है। उसके बाद हम इन्वर्टर का शुरू करते हैं, क्योंकि इन्वर्टर के लिए हमने सभी लोगों से कहा है, तो उसको जो है हम इसका जो एक या दो दिन में इस टॉपिक को एंड करते हैं।